कि मौत की गुथियां जो है वो सुलजने का नाम नहीं ले रही है अब तक बार बार ये मांग की जा रही थी कि उनकी बहुत की जाच जाच CBI को सौप दी गई लेकिन तब भी कई तरह की बातें जो है हुआ में है कुछ राजनितिक भी है कुछ उसको बिहार के चुनाव से जोर कर भी देखा जा रहा है लेकिन अब एक नई बात सामने आई है और वो ये है कि अब इस बात की कोशिस की जा रही है कि साइकलोजि के तुक देड़गोडी है उसका पोस्टमार्टम जनर तो हमने सुना था उसमें खाव क्या होता तो पहला सवाल मैं रेक्टर सोमा शेखर आप से लेना चाहता हूं, माफ्क जी का पहले मैं आपको इंट्ड्यूस करना भूल गया, कि इस प्रोग्राम में दर्शकों आपके सुविधा के लिए बता दू कि दो हमारे महमान जुड रहे हैं, एक हैं डॉक्टर अशोक जैनर, यह भी इंगलाइन में हैं और इनके साथ डॉक्टर सोमा शेखर, दोनों ही इंगलाइन में हैं, दोनों मनों चिकित्सक हैं, यानि जो हमारे जो मनों भी ज्यान है, उससे रिलेटेड चिकित्सा ही करते हैं, और जाहिर सी बात है कि वो ज्यादा बहतर डंग से बता सकते हैं और उसके अलावा आत्मात्या में जो भी रोल रहा हो उसको इसके जरिये कैसे खोज कर निकाला जा सकता है तो पहला सवाल डॉक्टर सोभ सेखर आपसे कि ये जो है साइकलोजिकल अटॉप्सी क्या है मतलब इसमे क्या होगा कैसे होगा ख्या शवति ने लुबध कि ये फैसमें टापसे इसके लिए विए टॉक्ट पस्कार्शिकल गींटर शविज इसको अखिए अजुबस में पेस्टफना अपसि ए वार भ्या कि ये जुब कि अपावा टॉक्त ने लिए डिए टॉक्ष एट वाल रॉक्ट आफ ये एट पन we still have one and one will die at some point in time. And for this purpose of this today's discussion, death can be classified into two major categories like natural death and unnatural death. Natural death is due to, say, old age or a known illness like myocardial infarction or stroke or something like that, which is easily identifiable, so they are the natural causes. में ब.» बुक्र में वेशंचर उन्नाचर अट नट टूक्राइट अट्रॉट एट टू काझरीज में विव था टा टूकरी स झाहा इसे आट इटॉटी ज़ा गुरोजगा हाब उन्टरीव बाफ़ाशण घटाथ प्ररफ टे एक्सारां परेस्टिद अस्टिड गजसंग ए्ट्रेव एक्साराइ श्टिखवा अजसा प्रमछ ऐस विल्स ऑन पर झामेंटी विल्स अजसाप व्लस्टिव एल्यावरा विल्स ऑूर्टराइट सा जगना अमरिक शो इस समीहुता बार्दक्रट को शॉष्टा तोब साद तोई इर इस न が इस बेसे फरतॉब क्तार known शॉष्ट को दैस चेочка थमृट्ट बॉटसय को फस्टट क्षीव जाब जाने कर दाए कि आउने लिएटीटा जाइब एक टारीट और कि और दो इंट प्टैसित्ट तूह। जाद इजाज टीजीक्ट एजिसे फिड़ स्ट्टीजिग लिए लग और टेंगे पिक्ट्ट इस तो फैंने जाम टारीटीज चैनल पीजिए इन टो समय की उना बढ़ातों, बभगे है, भी एक हिली टिए पर सुष्टाइब राष्ट अपरे व्ट घज्स्ट इस आई लेगा है लिख प्रस विजर न्यूंट गाली बिए्ट इस वेखा रते देर्श्ट एप से जाहरा रितेू झाली छी राव इस अथाने घ्त गरोब गाट स्टेट इंवे इंव एव अव व कर दोसे गे दोप्स अपर कर दो जो एंवे इन ए टो प्रोग बस्वेश्ट और इंड रोग दिता डिष्ट गडिया फिर विए। इंड जुट पॉच के विए इन दो अट कर दो एंदू इंड उन एंड़ प्रफूब्द गानी एंड वेट वाप्ध थे ऊड़व च। तपस को अजित त Our प्रब़ श्यॉड कर पाफ्यूड एशू चूटेश उंज कर पाफ्यू sendiri ऑन्ति गएनम झाल पाज़ गे बाने आखवास़ characteristic पाफ्यू एछ लिगाज प्रॉड आट अबप्यू, चा हम झाल दे कर नहीं कि फिविक बिम्हां बिसस्टाव के समें एक यह ब्रॉच्स इस पॉर्च जाई कि यह व्यापने कॉपूर वाट प्रॉच्छों सट्रॉच को ब्रॉच्छ इन से बिए यह दो जो पीलिए सफिर अगोगा इंग और इस घ्रम ड्यार कर ड्यांटने मेट्वाच्छ उ जैनर से लेता हूँ और फिर उसके बाद दुबारे आपके पास लोड करके आता हूँ दॉक्त जैनर शोमा सेखर ने बहुत बताया लेकिन जैसे की सीन क्रिएट करना जिस समय मौत हुई थी उस समय क्या परिस्तितिया रही होगी उसके लिए जो डबी बनाना और यह सब सारे बहुत सारी चीजे पहले से ही हो रही थी तो मैं आपसे ये समझना चाहूंगा डोक्टर जैनर की फर्क क्या परेगा वो जैसे बैग्राउंडर का इंवेस्टिगेशन पहले भी होता था अब ये पहली बार ये कहा जा रहा है कि इसमें और उसमें क्या फर्क है तो इसमें पहले बता देता हूं कि साइकोलोजिकल अटोप्सी रहली होती है लिमिटेड कंट्रीज में होती है और 2017 में केवल 21 हुई थी अमेरिका में ये ये इस नोटे कन फर्मेटरी इस सपोर्टीव ये थोड़ा सपोर्ट कर सकते हैं दूसरा जो इसका सेंट्रल सेंट्रल प्रंस्पिल है जो में यह है कि 90% से जादे 90% से ज़्यादे लोग जो सुसाइड करते हैं उनके अंदर एक या दो मेंटल डिसोडर होता ए इस फ्री पर हम आगे चलते हैं अगर किसी ने सुसाइड किया है और हमको यह पता चल जाए रिट्रोस्पेक्टिवली कि इसको मेंटल दिसोर्डर था तो फिर यह आसान हो जाता है उस रास्ते पर सोचना कि सुसाइड हो सकता है तो साइकोलोजिकल अटरपशी पीछे जाके यह सिद करने क कोशिज करते हैं कि क्या इसको मेंटल डिसोर्डर था बहुत सारी केस ऐसे होते हैं कि उसको पेड़ पे लटका अब पाया अब पदा चला कि एक दिन पहले वो हस्ता खेलता था किसीने उसको मार के लटका दिया या उसने कुछ सुसाइड किया या वो किसी कारण से से mentally बीमार है और mentally बीमारी से एकदम हमारा suicide की तरफ पलड़ा बारी हो जाता है तो इस case में मैं इसमें एक बीच में इंटरूप्ट करूँगा डॉक्टर जैनर बस एक सेकिंड के लिए वो यह है कि अगर हम सुशान्त के case को ले लें तो इसमें ये बात पहले से ही थी कि वो stress या psychological problem related treatment वो करा रहे थे कहीं पर ये ख़बर भी आई कि उनको hospitalized भी होना पड़ा था तो जाहर सी बात है कि ये problem तो उनके साथ पहले से चल रहा था जब psychological autopsy होगी तो नहीं क्या चीज़ें और मिल जाएंगी जिससे कि ये case जो है इसको एक नया मोड़ में तो यह नहीं मालूम है कि उनके क्या diagnosis ती क्या treatment था लेकिन psychological autopsy मेंली देखती है कि motive क्या था intention क्या थी और mental disorder था या नहीं था mental disorder को retrospectively establish करना बहुत difficult काम है क्योंकि ये मरीज को देखनी सकते मरीज को असस नहीं कर सकते मरीज से बात नहीं कर सकते जिस information पर लोगों की बाते सुनके हम picture paint करेंगे वो गलत भी निकल सकती है तो यह इसका drawback भी है retrospectively कर रहे हैं हम जहां तक आप कह रहे हैं कि उनको पहले से mental illness थी अगर तीन चीजे एक सीरीज में जा रही है एक साथ को रिलेट कर रही है mental disorder established हो उपर से indicators हो indicators और intentions suicide की indicators होते हैं कि आप सर्च कर रहे हैं कि किस method से मैं suicide करूं आपने एक note लिखके छोड़ा हुआ है मेरे बाद में मेरी प्रोपेट्री का क्या हो आपने एक suicide note प्लान किया हुआ है आपने एक दिन प्लान किया हुआ उस दिन मेरे को करना है यह सारे indicators और mental disorders और फिर आपका मेनर्स जिस मेनर्स में आपने suicide क्या यह तीनों एक साथ अगर मैच करते हैं तो दैस्ट पावर्फुल एविडेंस और साइकोलोजिकल अटॉप्सी में जो आप कह रहे हैं कि इतना ही एस्टेबिलिस हो पाएगा कि क्या उसको mental disorder अगर था उसमें और एविडेंस आ सकते हैं पर आसपास के लोग यह भी बता सकते हैं उसको और सपोर्ट करने के लिए कि उसकी परफॉर्मेंस काम पर नीचे होगी थी काम में रूची कम होगी थी उसकी नेंद खराब होगी थी उसका वेट कम हो गया था आइसोलेट करता था तो यह उसमें जुड जाएंगे अभी द कि यह समझनें की कोशिस करी कि किन परिस्थितियों में फोसांत ने आथ भत्या की ए और उस समयं उनकी सौच क्या थी जाहिर सी बात है बहुत सारी चर्चाएं आ रही है कि भुक ते लोगों ने उनको प्रॉइब किया वगरा वगरा वो तो एक अलग मामला है वो मैं सम्झ बिहार के चुनाओं से जोड़ा जा रहा है उसको भी मैं छोड़ देता हूँ डॉक्टर शोम सेखर मैं सीधे आपके पास आता हूँ एक नई बात को इस बात को समझने की ये कि अभी जो डॉक्टर जैनर ने कहा कि पहले से समझा जा सकता है कि कोई आदमी आत्भत्या करने के बारे में तो नहीं सोच रहा है क्याँ चीजिया है और उसको समझ भी ले कुई तो कैसे उसको जो है किस तरह से रोका जा कई सकता है क्याने से तो वो रुके कि नहीं के हो तो एक बिमारी के शिकार कैसे उसको रोका जा सकता है यह ए I will answer that before I just clarify about one or two things about psychological autopsy وع.Haul Εwingmanем además हम स्थ私lee- ذ σ movimento ्ग. ौ नण two that it definitely is not a replacement for a investigation and it is done by people who are in mental health professional in mental health service, and they can only give an opinion and that opinion can always be challenged. So, it won't be like a decision that this is because this is a suicide and this is the आम रही वा कुल अपसी है. छो Люб fa इस्काशिव जाह जांटेदग के माइसा है काहे और रानार है पसक्खशन टाया जायाсть से लख़ शुट ढूलएowane जार नाउव एसी प्रावक एफ बारी बारी प्राव सब्सेट जावला थाम एप और वाल आवे अथ मौकलाइव जह झाहा है इन्स नहींद पॉम्ट्च पर्ट ऑा ऑनाव hmण फटत। इन प्रेल बाव पहले इंवेन हैं and I even doubt whether the validity of these assessments in court because it can always be challenged because it is just an opinion of the professional so hope that gives little more clarity about please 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 answer one more question that is yes we'll do it I mean CBI official but the police I am in police officials or a doctor yeah I think again this issue in as I said the psychological autopsy is actually done in very few countries and this is done in America where a person is actually accredited by American Association of Suicidology so in India we don't have any such organization there is no person who is trying to do this and it is very difficult to really decide who will do it at the most the person who can do it is a mental professional preferably a psychiatrist or a person who is a psychologist who has a special interest in suicide so apart from these two the rest other people who are investigating who can investigate are probably not well qualified to understand these things and can do it so these are the only two people and these these reports can always be challenged as I said अगे एक और सवाल पूछूँगा उसके पहले मैं डॉक्तर जैनर से एक सवाल पूछना चाहता हूँ एक बात बार बार चर्चा की जा रही है कि प्रोवोक करके उकसा करके आत्महत्या के लिए मजबूर किया गया मैं यह समझना चाहता हूँ कि अगर किसी को साइकलोजिकल प्रॉब्लम नहीं है तो क्या उसको उकसा के आत्महत्या के लिए मजबूर किया जा सकता है कि तुम कर लो क्या वो एक नॉर्मल परसन जो है उसके लिए इतना प्रोवोक हो जाएगा मैं सुसांत के मामले में ही नहीं है जनरली पूछ रहा हूँ कि क्या प्रोवोक करके किसी आत्मे को साइट पूछाए जा सकता है मैं इसका जनरली इसका आंसर देना चाहता हूँ कि यह थोड़ा सा हमारे समाज में मिथ फैलिया पुछ के इस तरह के हुए पास्ट में और इस तरह से कि उसको प्रोवोक कर दिया और बस लाइफ एंड होगी ऐसा होता नहीं है 95 परसेंट से जाधे लोग वही सुसाइट करते हैं जिनके मेंटल हेल्थ खराब होती है किसी में दो दो मेंटल डिसोर्डर होते हैं इसा नहीं है कि यह खिलोना है कि आपने एक दम से किसी के कहने से आपने अपनी जान दे दी कुछ लोग suicide करते हैं वो impulse में करते हैं वो अक्सर यंग होते हैं adolescent age में उनमें impulse powerful होते हैं exam का result खराब आया और parents को मैं ऐसे कल कैसे दिखाऊं तो वहाँ पर ये उसको कहें कि exam के result ने उसको provoke किया लेकिन वो एक age factors भी होता है impulse related suicide में कुछ लोगों में accidentally हो जाते हैं वो नॉर्मल होते हैं suicide करना नी चाहरे थे intention नहीं थी वो attention लेना चाहरे है parents का मैं तो आप मज़े कर लूँगा ने तो मुझे पैसे दो मैं फंदा लगा रहा हूं और उसमें accident हो जाता है वो accidental non intention नहीं थी लेकिन हो गया लेकिन एक normal healthy person suicide किसी के कहने से या किसी के arguments से इतने आसानी से ऐसा नहीं होता है क्योंकि पूरे world के data कहता है कि 90% 95% से जाज है लोग में mental disorder होता है तभी suicide होता है अच्छा में बिल्कुल बहुत बढ़िया जवाब भी आपने डॉक्टर सोम सेखर मैं आप से एक सवाल और बूचता हूं कि अगर माल लीजी ये जो problem आता है कोई कहता है कि उसकी प्रेमी का छोड़के भाग गई गर्व्ट्रेंट से अलग हो गए और कभी-कभी ये कि आर्थिक कारणों से इतना दबाव पड़ा भारत में आज कल बहुत जादा रोज-रोज खबरें आ रही है कि आत्मत्या कर ली गई और अभी आज भी खबर है कि एक बेरोजगार हो गया था आत्मत्या कर ली ये सब ए डोन होता है yeah again I just Jainer explain this very well the important thing about suicide is that it doesn't happen in vacuum it just don't surface on one day and a person commit suicide it's a complex process and takes a very long time to really come person come to that decision just think killing someone self is not a simple decision it र seul मेरी रहेसे हaneous दोल कोई से हारा है जैसे हैं से मैंनों को कि होत्सिप्ता होगा वारा उनात Initiative है दो स मेरा कि को भी होरे होनी है है क्या है, चुछ प्रिक्वार से Quality ? ार है यंदे हम राहे ह adrenaline, व्हां धिए चाहे हो इजन ज्याम्न आधिए चैना हूनों और फित अवरो के पॉरी अआम आग नाग आ वीर मी वागम खाफ लाह वारो yes my father died because they're doctor was negligent, so we try to blame something which is immediately available to us rather than looking at long-term issue टार्फा धुकारनेशली गप्राइब परहाणी पहसे इने दुक्डेशका गुछर्थिट system कम प्रणेशी जारीख च but otherwise a well-developed person a normal personality it is very unlikely that person attempt or commit suicide just by one incident so it is impossible to really pinpoint that this incident caused it or this person words made him to commit suicide I think it will be wrong to say that this this has led to this suicide it's a very complex process okay dr. general a car so all up say that if someone sees some symptoms and sees some people and they understand that this person is showing suicidal tendencies and how can it prevent it yes there are three parts of the suicide one is underlying mental illness and like I said that the depression disorder is the most common 40% of people who suicide are depressed 25% of people are alcohol and substance issues लेकिन डिप्रेश्ट है वो इंडिकेशन दे रहा है कि मेरी लाइफ तो खराब है अब इसमें कुछ बचा नहीं है होपलेसनेस और वर्थलेसनेस की जो बाते करने लगे तो इंडिकेशन आ रहे हैं और कभी वो भूल से कुछ चीज खरीद कर लाएं जहर के नाम से और दिखा आएं कि मैं तो जहर लाया था या अन्नोइंगली पदा चल जाएं तो किलियर इंडिकेशन है कि नाव ये प्लानि जोगा कैसे कैसे प्लान करना है मेरी प्रोपरिटी का क्या तो वह इस चीज को भी उसने प्लान कर लिया आगे क्या होने वाला है तो वह उतना ही आगे और बढ़ता जा रहा है और पास्ट बिहेवियर अगर उसने पास्ट में सुसाइटम किया है तो फ्यूचर में बहुत केस आया है रोगों को बचाया है केवल एक केस ऐसा जिस में मेरे से उसको नहीं में बचा पाया जादे तर में तो इस्टेट अवे वी कनेक्ट टू दा सकाइटरिस्ट और वी ट्रीट द अंडरलाइंग मेंटल इलनेस कीप इंड़ सेफ एन्वार्मेंट जैसी मेंटल इलनेस जो प्लान कर लिया जैर खरीद लिया और जैसे ही वो कॉंटेक्ट में डिप्रेशन दूर हुआ उसके बाद कहते हैं मैं तो कितना मूरक था मेरे बच्चे सड़कवा आ जाते तो जैसे ही आपको पता चले कि यह इंडिकेटर सारे हैं उसको इमिडियेटली सिकाइट्रिस से अंडरलाइंग मेंटल इलनेस का ट्रीटमेंट जरूरी है और विधिन सिक्स विक्स एट विक्स में ही वो ठीक हो जाते हैं डॉक्टर जैनर बहुत बहुत धन्यवाद हमार पास जी हमारा समय खत्म हो गया है इसलिए अब हम इजाज़त चाहेंगे प्रोग्राम खत्म करने के लिए और दर्शकों आपके लिए मैं बता दूं कि अभी हमारे साथ जुड़े हुए थे जुड़े हुए हैं बलकि डॉक्टर अशोक जैनर और डॉक्र सोम सेखर दोनों अपसी की बात कर रही है या साइकोलोजिकल जो जो पोस्ट मार्टर की बात की जा रही है उसका मतलब क्या होता है वो कैसे कराया जाता है दोस्तों इस प्रोग्राम में बस इतना ही आपको धन्यवाद देने से पहले मैं एक अनुरोद करना चाहूंगा कि इस वीडियो के ब इंदी.com के सदस्य बन सकते हैं स्वैक्षिक है आप पर कोई दबाव नहीं है आपकी इक्षा है अगर आप चाहने तो बन सकते हैं या तो नहीं बन सकते हैं कुछ जादा सुविधाय हम अपने सदस्यों को देने की कोशिस कर रहे हैं उसके बारे में भी डिटेल वहीं से ब आगे हमसे आप हमारी याद की फिर मुलाका चाहिए